नमस्कार साथियों, साथियों आपका हमारे चैनल में हार्दिक स्वाधत है, आज आपको बताएंगे जन्वरी महा में जन्में हुए जातकों का सुभाव कैसा होता है, यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले निवेदन है विरंति ये चै प्रवत्ति के लोग होते हैं, बहुत संगर्ष करके जीवन में अन्तिक समय में सफलता को प्राप्त करते हैं, इनके जीवन में कितनी भी विपरीत परिस्थिति रही या है, उसकी परवाह कभी नहीं करते, जैसी परिस्थिते उसमें ढ़ल जाते हैं और विप्रीत परिस्थितियों में भी धीरज, धैर, सैयम नहीं खोते और संक्टों का, मुसीवतों का, दुखों का डट कर सामना करते हैं और एक दिन अपनी मंजिल को प्राप्त करते हैं, सफ़लता प्राप्त करते हैं, इसमें कोई संदिय नहीं सोतंत विचारधारा के होते हैं, कभी किसी के अंडर में, अधिकार में कारी करना इन्हें पसंद नहीं होता नेत्त्तु की छम्ता इन में एकनी जवर्दस्त होती है कि जीवन में यह राजनीत के छेत्र में बहुत सफल होते हैं या समाज में एक महत्पूर्ण इस्थान, महत्पूर्ण पदों पर आसीन होते हैं। हाला कि लोग इनका इस्तेमाल करके, लोग इनसे अपना काम निकालके, इनको उस तरीके से फेक देते हैं जैसे दूद मेस से मक्खी निकालके फेक दिया जाता है। काई बार धोके के शिकार हो जाया करते हैं। प्रेम संबंदों की बात करें। तो यह जीवन में जिस पर भी प्रेम करते हैं। वो रिलेशन उनका कैसा भी किसी के साथ होने दो। प्रेमका का होने दो, दोस्त का होने दो, मित्र का होने दो, यह कभी धोखा नहीं देते, हमेशा साथ देते हैं, जबकि इनके साथ ही हमेशा धोखा होता रहता है। जन्में हुए जा तक अपने क्रोधपन नी अंतरन रख लें, तो निश्यत मालोक इनसे ज्यादा सफल व्यक्ति इस संसार में कोई नहीं हो सकता। वहीं, 11 से लेकर, 20 से लेकर, 31 जन्में हुए जा तक होते हैं, वो हमेशा छोटी-छोटी बातों को अपने दिमाग में हमेशा चिंतन करते रहते हैं, चोटे सोशते रहते हैं और चिर्चड़ापन बहुत ले आते हैं, यदि यह अपनी ऐसी आदितों को छोड़नें, तो निश्यत मान लोक की जीवन में इनसे ज्यादा सफल कोई नहीं हो सकता। जीवन में धन से ज्यादा व्यक्ति को महत देने वाले लोग होते हैं, जिनका जन जन्वरी महा में होता है। पैसा यह फिर कमा लेंगे, लेकिन रिष्टे कमाना इनके लिए बहुत महत पूर होता है। ऐसी विचार धारा के लोग होते हैं, जिनका जन्वरी महा में होता है। यदि दो आदितें छोड़ दें, जन्वरी महा में जन्में हुए जातक, एक तो जो इनके मन में अंतरदवन्द हमेशा चलता रहता है। एक इस आदत को छोड़ें और दूसरा क्रोध पर नियंतरण करने तो जन्वरी में जन्में हुए जातक वो इस्तरी हों या पुरुस बहुत सफल होंगे। बहुत सफल होंगे। इनसे ज़्यादा सफलता दूसरा कोई इस संसार में प्राप्त नहीं कर सकता है। वीडियो पसंद आयो तो शेयर जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत आभार बहुत बहुत धरीवार।